Hello students, welcome back to another video. आज करने वाले हैं हम चैप्टर नंबर टू Polynomials। छोटा सा चैप्टर है, दो वीडियोस में कवर कर दूंगा। उससे पहले यार एक जेन्युइन सजेशन आप लोगों से चाहिए। मैं क्या कर रहा हूँ, आपने देखा होगा पिछले चैप्टर्स में एक्सरसाइज वाइज कर रहा हूँ, क्योंकि मुझे ये लग रहा है कि एक बड़ा चैप्टर है तो कॉन्सेप्ट्स अलग अलग है, हर एक्सरसाइज का अपना एक अलग कॉन्सेप्ट है, तो मैं कॉन्सेप्ट वाइज कर रहा हूँ क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि शायद एक दिन में बच्चा पूरा चैप्टर तो कवर नहीं करेगा, क्योंकि एक दिन में एक कॉन्सेप्ट ग्रैब करेगा, फिर नेक्स्ट दिन में नेक्स्ट चैप्टर। मैं इस हिसाब से कर रहा हूँ। तो आप लोग यार इस चीज़ का सजेशन दो, अगर आपको लगता है तो फिर मैं पूरी वीडियो, पूरा एक ही वीडियो में पूरा एक चैप्टर कंप्लीट कर दूंगा। ये हो गई एक बात। दूसरी बात, शेयर कर दिया करो अपने दोस्तों के साथ ग्रुप्स में, और जिसने सब्सक्राइब ना करो वो सब्सक्राइब कर दो। स्टार्ट कर लेते हैं अपना चैप्टर। तो Polynomials चैप्टर है, Polynomials में एक वर्ड आपने देखा है जीरो जीरोस करके बात हो रही है। तो मैं सबसे पहले समझा दूं कि जीरोस ऑफ द पॉलिनोमियल होता क्या है। आपको पता है स्टार्टिंग में थोड़ा सा कॉन्सेप्ट में टाइम लगेगा, एक्सरसाइज बहुत छोटी थी, फटाफट हो जाएगी। जीरोस का मतलब क्या होता है वो बताता हूँ। फॉर एग्जाम्पल, अगर ऐसे लिखा है x square minus five x plus six, ठीक है, हम लोग पॉलिनोमियल चैप्टर नाइन्थ में पढ़ते थे, लीनियर, क्वाड्रेटिक, क्यूबिक, उसकी कितनी डिग्री है, हाईएस्ट पावर कितनी है। जैसे अगर ये है एक्स प्लस थ्री तो ये लीनियर पॉलिनोमियल है, क्योंकि इसमें जो अल्फाबेट है यानी ये एक्स, उसकी हाईएस्ट पावर वन है। यहाँ पे हाईएस्ट पावर आपको टू दिख रही है, तो ये क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है। अगर मैं ऐसा लिख दूं थ्री एक्स की पावर फाइव या फाइव छोड़ो, ऐसे लिख दिया मैंने, हाईएस्ट पावर कितनी दिख रही है थ्री, तो ये क्यूबिक पॉलिनोमियल है। और हमें तीन तक ही नाम दिए गए थे, उसके बाद सिर्फ हम डिग्री बोलते थे। हाईएस्ट पावर जो होती है उसको हम डिग्री कहते हैं। हाईएस्ट पावर वन है तो degree one, degree two, degree three, इसी तरीके से डिग्री फोर, डिग्री फाइव। और हमने नाइन्थ में देखा था, हमने नाम भी रखे थे, हमने कहा डिग्री वन मतलब लीनियर, टू का क्वाड्रेटिक, थ्री का पॉलिनोमियल, और उसके आगे हमने नाम नहीं रखे थे। तो ये चीज़ें हो जाती हैं। अब यहाँ पे एक चीज़ और होती है, जीरोस की भी आप काउंटिंग बता सकते हैं। जैसे इसके, इसका एक ही जीरो होगा, इसके दो होंगे, इसके तीन होंगे, जितनी डिग्री उतने जीरो। जीरोस का मतलब क्या होता है, जैसे यहाँ पे आते हैं, मैं कह रहा हूं इस वाले क्वेश्चन में अगर मैं x की वैल्यू माइनस थ्री रख देता हूं, माइनस थ्री प्लस थ्री, मामला क्या हो गया, जीरो हो गया। तो मैं कहूंगा x is equal to minus three is a zero of this given polynomial, और सिर्फ एक ही जीरो होगा, इसके अलावा कोई दूसरी वैल्यू इसको जीरो नहीं कर सकती। इसी तरह से यहाँ पे अगर मैं बात कर रहा हूँ, इसके दो जीरोज हैं, मैं बता दे रहा हूँ, सॉल्व कर लेते हैं हम, और सॉल्व करने के बाद जब हमें पता चलता है x is equal to two comma three, two and three are zeros of the polynomial. अब इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये है, एक बार जरा टू पुट करके चेक करो, x की जगह पे टू पुट करते हैं, टू पुट करा, टू का square minus five into two plus six, two का square four minus five to ज़ा ten plus six, ten minus ten zero हो गया। जिसके कॉन्सेप्ट क्लियर हो, जिसको पता है कि यार ये सारी चीज़ें मुझे पता है, मुझे डायरेक्टली एक्सरसाइज देखनी है, तो Time Stamps आपको दिख जाएगा नीचे, आप आगे खिसका लो, जो आपके मतलब की चीज़ हो वो देख लो।
ये हो गया जीरोस। मैं उनको लिए बता रहा हूँ जिनके बेसिक्स थोड़े से भी हिले हुए हैं, तो उनके लिए ज़रूरी है ये। जिनको ये पता है वो आगे बढ़ के अपने अपने कंसर्न टॉपिक से स्टार्ट कर सकते हैं। ये हो गया। इसी तरह से मैं अगर x की जगह थ्री पुट करता हूँ तो थ्री का square minus five into three plus six, मैं इसको सॉल्व कर रहा हूँ, थ्री का square nine minus fifteen plus six, nine plus six fifteen minus fifteen, ये भी देखो जीरो हो गया। तो भाई जीरोस का मतलब पता है क्या होता है? जीरो का मतलब ये होता है कि उस वैल्यू को अगर आपने पुट करा, अगर मैंने x की वैल्यू टू को यहाँ पुट करा तो पूरा मामला ही जीरो हो गया। अगर मैंने x की वैल्यू थ्री को यहाँ पुट करा तो ये पूरा मामला ही जीरो हो गया। इसको हम कहते हैं x is equal to two is a zero of the polynomial, x is equal to three is a zero of the given polynomial. तो x की कौन सी वैल्यू इस पूरे पॉलिनोमियल को जीरो करेगी उसको हम कहते हैं zero of the polynomial. Concept clear है। अब आ जाते हैं आगे के टॉपिक्स पर। एक ही क्वेश्चन देख लेते हैं। ये समझ में आ गया, बिल्कुल बेसिक था कि जीरोस कहते किसे हैं। अब इसके आगे आते हैं, हम कहते हैं यार जनरल फॉर्म, जो जनरल फॉर्म है ये हम क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल पढ़ रहे हैं, तो इसकी जनरल फॉर्म क्या है? इसकी जनरल फॉर्म है ए एक्स स्क्वायर प्लस, ऊपर लिख देता हूँ a x square plus b x plus c. जब यहाँ से मैं कंपेयर करूंगा इसे, ऑन कंपेयरिंग दिस इक्वेशन मुझे पता चल रहा है कि ए की वैल्यू वन है, बी की वैल्यू कितनी है, बी की वैल्यू है फाइव और सी की वैल्यू है फोर। अगर इन केस ये वैल्यू यहाँ नेगेटिव होती तो फिर b की वैल्यू माइनस फाइव होती, ध्यान रखना है, विद साइन बोला जाता है, तो b की वैल्यू उस केस में माइनस फाइव होती, फिलहाल अभी प्लस है। ये इतना हो गया। अब हम क्या करेंगे इसका middle term split, middle term split करते हैं, ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर, इसको लिखते हैं हम x plus four x plus four, फिर इन दोनों को कॉमन निकालेंगे। अच्छा एक बात और ध्यान से सुन लो भाई, Middle Term Split एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, एट्थ में भी करा होगा आपने, नाइन्थ में भी करा होगा और अब आप टेंथ में कर रहे हैं। अलग अलग जगह अलग अलग टाइम पे ज़रूरत पड़ेगी आपको, क्वाड्रेटिक इक्वेशन में भी आएगा, उसमें भी ज़रूरत पड़ेगी इस Middle Term Split की। तो आपको आई बटन दिख जाएगा, आप आई बटन पे क्लिक करेंगे, वहाँ पे Middle Term Split प्रॉपर से कैसे किया जाता है, क्योंकि इस एक्सरसाइज में अभी 2.2 जब हम करेंगे वहाँ पे ज़रूरत पड़ेगी आपको Middle Term Split की, उसको अच्छे से समझ लो जिसको नहीं आता है Middle Term Split कैसे करते हैं। प्रॉपर से डिटेल में बताया हुआ है मैंने, नंबर कैसे डिसाइड करते हैं, जैसे ये x और फोर, ये ये x और ये फोर एक्स कैसे लिखा है, ये सारा कॉन्सेप्ट मैंने वहाँ बताया, आपको डिस्क्रिप्शन में भी दिख जाएगा लिंक उसका वीडियो का, वो एक बार जाके आप अच्छे से देख लेना। तो इन पहले दोनों में से कॉमन लेंगे x, बचेगा x प्लस वन प्लस इन दोनों में से कॉमन लेंगे फोर, बचेगा x प्लस वन, क्योंकि यार Middle Term Split एक ऐसी चीज़ है कि वो आपकी बार बार प्रैक्टिस कराई जाती है और उसके बिना काम थोड़ा मुश्किल हो जाएगा, कई अलग जगहों पर ज़रूरत पड़ेगी उसकी। X plus one, x plus four, ये हो गए हमारे फैक्टर, कर लिए फैक्टर। अब उसके बाद क्या करते हैं, हमने कहा भाई एक बार इसको इक्वल टू जीरो पुट करो, यहाँ से x की वैल्यू माइनस वन आ गई। एक बार इसको इक्वल टू जीरो पुट करो यहाँ से x की वैल्यू आ गई माइनस फोर। ठीक है, हमने क्या करा, फैक्टराइज करा, फैक्टर बनाया Middle Term Split के थ्रू, x प्लस वन और x प्लस फोर बन गया। X प्लस वन को एक बार तो हमने क्या कहा, x प्लस वन भी इसका फैक्टर है और x प्लस फोर भी इसका फैक्टर है। खैर वो तो फैक्टर की बात हो गई। आगे आ रहा हूँ, मैं जीरोस निकालना चाह रहा था, तो इस पूरे को इक्वल टू जीरो रखा, x की वैल्यू माइनस वन आ गई, इसको इक्वल टू जीरो रखा, x की वैल्यू माइनस फोर आ गई। तो हम ये कह रहे हैं कि ये मेरा अल्फा है और ये मेरा बीटा है। ये हम जीरोस के बारे में अब बात करने चाह रहे हैं। जीरोस हो गए, कितने जीरोस हमने बोले थे, दो, तो एक को अल्फा एक को बीटा, मर्जी है, किसी को भी अल्फा किसी को भी बीटा कह सकते हैं, उसको अल्फा इसको बीटा कह लो, ये हो गया अल्फा बीटा। ठीक है, ये हमारे एबीसी जो हमने इक्वेशन से चेक करके निकाल लिए थे। अब यहाँ दो रिजल्ट आते हैं, दो रिजल्ट ये आते हैं। यहाँ पे सारा मामला आसान है, सब कुछ बहुत आसान है, बस यहाँ पे जिसको नहीं पता होगा वो यहाँ पे परेशान हो जाएगा कि यार ये क्या कर रहे हैं। तो Middle Term Split मैंने बोला है वो अच्छे से देख के समझ लो, क्योंकि उस वीडियो में प्रॉपर से मैंने बताया हुआ है कैसे कैसे डिटेल, कैसे नंबर लेते हैं, किस हिसाब से हमारा डिसीजन लिया जाता है, उस चीज़ को देख लो, क्लैरिटी हो जाएगी तो अपनी एक्सरसाइज भी बहुत आराम से हो जाएगी, क्योंकि उस एक्सरसाइज में 2.2 में आप जाओगे सिर्फ Middle Term Split का काम है। दो हमारे रिजल्ट आए हैं, दो रिजल्ट क्या आए हैं, alpha plus beta is equal to minus b upon a, एक तो ये रिजल्ट आया है और दूसरा रिजल्ट है alpha into beta is equal to c upon a. ये हमारा रिजल्ट है। ये दो चीज़ें आई हैं, इसका हमें ध्यान रखना है और इसको याद भी रखना है। तो उन्होंने कहा यह है कि अगर आपके दो जीरोज आ रहे हैं अल्फा और बीटा, तो alpha plus beta is equal to minus b upon a, जो कि वहां पर है। ए बी सी हमें वहां से पता चल गया, जीरोज हमें यहाँ से पता चल गए। तो एक चीज़ ये है, एक चीज़ ये है। तो क्वेश्चन होते हैं, कहते हैं कि इसको जस्टिफाई करो, प्रूफ करके दिखाओ कि ये चीज़ जो ये कह रहे हैं वो सही है। तो एक एक करके करते हैं। सबसे पहले मैं पहला वाला करता हूँ, अल्फा प्लस बीटा निकालता हूँ, L H S alpha plus beta मतलब minus four and minus one कितना हो जाएगा, माइनस फाइव। उसके बाद माइनस बी अपॉन ए, तो माइनस बी की वैल्यू कितनी है फाइव और ए की वैल्यू है वन, माइनस फाइव, यहाँ भी माइनस फाइव, यहाँ भी माइनस फाइव। हेंस प्रूव्ड कि अल्फा प्लस बीटा जो है वो माइनस बी अपॉन ए के बराबर है। ठीक है, ऐसा नहीं कि पहले इक्वल टू लगा के स्टार्ट कर दिया, पहले एल एच एस चेक करवाया ये आया, आर एच एस चेक करवाया ये आया, हमने कहा भाई देख लो इक्वल है। देन सेकंड रिजल्ट पर आते हैं, अल्फा इंटू बीटा वाला, अल्फा इंटू बीटा, अल्फा की वैल्यू है माइनस वन, बीटा की वैल्यू है माइनस फोर, मल्टीप्लाई कर रहे हैं, वन फोर ज़ा फोर, माइनस माइनस प्लस हो गया, अल्फा इंटू बीटा फोर आ गया। फिर मैं सी अपॉन ए की बात करूंगा, सी अपॉन ए, सी कितना है, सी वो लिखा हुआ फोर, फोर अपॉन वन जो कि फोर आ गया। हेंस प्रूव्ड कि ये चीज़ जो ये कह रहे हैं वो बिल्कुल सही है। आगे बढ़ जाते हैं, नेक्स्ट टॉपिक आता है zeroes of a polynomial through graph. भाई अभी आ रहा हूँ मैं, एक्सरसाइज पे भी आऊँगा, पहले ज़रा टॉपिक वाइज करवा रहा हूँ। Zeroes of a polynomial through graph, अगर मैं ग्राफ के थ्रू बात करूँ जो मैंने भी आपको एक क्वेश्चन कराया वो एक्चुअली 2.2 का ही है, मतलब 2.2 के कॉन्सेप्ट उसी पे ही है, उस क्वेश्चन पे, तो वो देख लिया है, उसी तरीके से सारे क्वेश्चन हैं। Zeroes of a polynomial through graph की अगर मैं बात करूं तो मैं कह रहा हूं यार ग्राफ होता क्या है, मतलब ग्राफ के थ्रू अगर मैं बात करूं तो मैं कह रहा हूं यार ये जो अभी जैसे मैंने ये क्वेश्चन देखा था x square minus five x plus six वाला, तो जो क्वेश्चन होता है वैसे तो हमने लिख दिया ये, बट जैसे जनरली जब हम पहले करा करते थे तो कैसे लिखते थे, y is equal to two x plus three, इस तरह से y is equal to something करके, या f x is equal to something करके। तो यहाँ पे मैं अगर ऐसे लिखना चाहूँ तो मैं ऐसे लिख दूंगा ना y is equal to five x, x square minus five x plus six, इस तरह से होगा। मतलब मैं x की वैल्यू क्या पुट कर रहा हूँ कि पूरा y जीरो हो जा रहा है। तो ये जो ग्राफ होता है यहाँ पे क्या होता है कि मैं कह रहा हूँ यार ग्राफ पे मेरा जो फंक्शन की वैल्यू है, मेरे फंक्शन की वैल्यू, इसको मैं एफ एक्स भी लिख सकता हूँ, मेरे फंक्शन की वैल्यू, मेरे फंक्शन की वैल्यू जीरो हो जाए पूरी, मतलब मैं x की क्या वैल्यू पुट करूं कि मेरा पूरा मामला जीरो हो जाए, मतलब वो x एक्सिस पे जब वो टच करेगा, जैसे आ, जैसे इस तरह से है, जैसे इस तरह से मैंने बात करी, आ, टू है और ये थ्री है, ये वन है, ये टू है, ये थ्री है, ये मेरा एक लेकर चल रहे हैं, ये मेरा ग्राफ अगर ऐसा है इस तरह से, कहाँ कहाँ पे वो टू पे और थ्री पे उसने बात बोली थी ना, इसके दो जीरोज आ रहे थे, x is equal to two और x is equal to three, तो उसका ग्राफ कुछ इस तरह से बनेगा। मेरा ग्राफ x एक्सिस को कितनी बार कट कर रहा है, मेरा ग्राफ जो भी जिस भी चीज़ का ग्राफ है, जिस भी पॉलिनोमियल का है, क्यूबिक हो या लीनियर जो भी है, वो कितनी बार x एक्सिस को टच कर रहा है या कट कर रहा है, उतने ही जीरो होते हैं। मतलब ग्राफ के थ्रू 2.1 एक्सरसाइज जो दी है उसमें ये कॉन्सेप्ट है। आपका एक ग्राफ दिया हुआ है और आपसे कह रहा है भाई ये कितनी बार कट कर रहा है, ऐसे करा, ऐसे, ये ऐसे चला गया, ये कितनी बार कट हो रहा है, ये एक दो तीन चार पाँच, कितनी बार, पांच बार, एक दो तीन चार पाँच। तो हम क्या कहेंगे इस पर्टिकुलर ग्राफ के कितने जीरोस हैं, पांच। एक नंबर का क्वेश्चन, कोई भी ग्राफ बना हुआ है, कह रहा है भाई इसके जीरोस बताओ, वो चीज जितनी बार कट कर रही है एक्स एक्सिस को उतने जीरोस होंगे। अगर मैं एक ये वाला ग्राफ है इस तरह से और मैंने ऐसे एक बना दी लाइन, ब्लू कलर से बना देता हूँ, ये मेरा एक्स एक्सिस है, ये मेरा वाई एक्सिस है और ये मेरा इस तरह से ग्राफ बना है। तो ये बताओ ये ग्राफ एक्स एक्सिस को कितनी बार टच कर रहा है, भाई कट तो कर रहा है लेकिन वाई को कट कर रहा है, एक्स को कितनी बार टच कर रहा है, एक बार भी नहीं। एक्स ये एक्सिस पड़ी हुई है, कितनी बार टच करा, एक बार भी नहीं, तो मैं कहूंगा इसके कितने जीरोस हैं, एक भी जीरो नहीं। इसके कितने थे? पाँच। इसके कितने हो गए? टू। तो आप ग्राफ देखो, ग्राफ देख के ये देखो कि एक्स एक्सिस को वो कितनी बार कट कर रहा है और उतने ही आपके जीरोस हो गए। अब फौरन तेज़ी से आ जाते हैं 2.2 एक्सरसाइज पे। तो 2.2 पर आ गए। दो चीज़ें थी, एक अल्फा प्लस बीटा वाला, अल्फा इंटू बीटा वाला जो कॉन्सेप्ट था, सम ऑफ जीरोस और प्रोडक्ट ऑफ जीरोस, वो बता दिया। छोटा सा कॉन्सेप्ट था ग्राफ वाला। ग्राफ कितनी बार, जो भी आपका ग्राफ बन रहा है, वाई पे नहीं, वाई पे जैसे लास्ट में मैंने बनाया वाई पे कट करा था, उसके जीरोस नहीं थे, वो एक्स पे कट करना चाहिए। वो एक्स पे जितनी बार कट कर रहा है हम कहते हैं कि इसके उतने जीरोस होंगे। ठीक है, एक ये चीज़ होती है। और अब ये वाले क्वेश्चंस आ गए, डायरेक्ट हम एक्सरसाइज पे आ गए। 2.2 पर है ये x square minus two x minus eight. इसमें इन वाले क्वेश्चंस में वो क्या कह रहा है, कह रहा है जीरोस निकालो और उसके बाद प्रूफ करो जो सम ऑफ जीरोस और प्रोडक्ट ऑफ जीरोस का जो रिलेशन है विद their coefficient, मतलब एबीसी के साथ में, वो प्रूफ करो। तो यहाँ से अगर मैं चेक करूँ, कंफर्म करूँ, ए एक्स स्क्वायर जो मेरा जनरल फॉर्म है, a x square plus b x plus c, तो यहाँ से ए कितना हो जाएगा, ए की वैल्यू दिख रही है मुझे वन, क्योंकि एक्स के साथ कुछ नहीं है मतलब वन है, तो ए की वैल्यू हो गई वन, बी की वैल्यू हो गई माइनस टू और सी की वैल्यू हो गई minus eight, A B C हो गया। और उसके बाद में अब क्या करेंगे, इसका Middle Term Split करेंगे। Middle Term Split जब करेंगे तो क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर, देखो थोड़ा सा बता देता हूँ, मैंने बोला था वीडियो एक बार आप देख लोगे Middle Term Split वाली तो आपके लिए अच्छा है। उसके अलावा मैं यहाँ थोड़ा सा बता देता हूँ करते कैसे हैं। हम ये कहते हैं सम हमें ये चाहिए जो बीच में लिखा है, यानी कि माइनस टू, तो मुझे सम जो है वो माइनस टू चाहिए, यानी जो मैं अभी यहाँ इसको तोड़ के मुझे यहाँ लिखूंगा, मैं दो नंबर्स लिखूंगा, उन दोनों नंबर्स का सम माइनस टू होना चाहिए और प्रोडक्ट कितना होना चाहिए। Middle Term Split का मतलब क्या है, बीच वाले नंबर को तोड़ दो, दो हिस्सों में तोड़ दो, तो उन दोनों नंबर्स का सम जो है वो माइनस टू होना चाहिए जो कि बीच में लिखा होता है। प्रोडक्ट क्या होना चाहिए, यहाँ पे क्या था वन और यहाँ पे क्या है माइनस एट, तो वन इंटू this minus eight यानी माइनस एट, तो मुझे प्रोडक्ट माइनस एट चाहिए, ये मुझे जुगाड़ यहाँ लगाना है। ठीक है भाई, ये तरीका होता है करने का। सम माइनस टू चाहिए, प्रोडक्ट एट चाहिए, तो हम क्या करते हैं, नंबर जो प्रोडक्ट वाला था उसको लेकर चलते हैं और उसके फैक्टर बनाते हैं। फिलहाल अभी माइनस पे ध्यान नहीं दे रहा, मैं सिर्फ एट को लिख रहा हूँ। एट को मैं वन इंटू एट भी लिख सकता हूँ, यानी वन कॉमा एट करके लिख रहा हूँ। वन एट ज़ा एट, टू फोर ज़ा एट, बस और तो कुछ है नहीं। थ्री से होता नहीं है, फोर से फोर टू ज़ा एट, तो सेम नंबर्स आ जाएंगे। तो मैं देख रहा हूँ कि आठ और एक में एट प्लस वन ना ही एट, मतलब कुछ भी करके आप टू पे नहीं पहुंच सकते, लेकिन यहाँ पहुंच सकते हो आप। मैंने कहा चार और दो को जोड़ूंगा तब तो टू नहीं बनेगा, लेकिन चार और दो को अगर सब्ट्रैक्ट कर दूंगा, घटा दूंगा तो दो बन जाएगा। तो एक चार है एक दो है, फोर एंड टू, एंड इनको अगर मैं एक प्लस एक माइनस का करूं तो डिफरेंट साइन होंगे, सब्ट्रैक्ट हो जाएंगे। मुझे सम चाहिए माइनस टू, यानी मुझे माइनस का टू चाहिए, तो माइनस का नंबर मैं बड़ा लूँ। अगर मैं लूँ ऐसे माइनस फोर और प्लस टू, क्योंकि आपको टू चाहिए, आपने देखा कि चार और दो का जुगाड़ जो है वो सब्ट्रैक्ट करने पर हो रहा है, और आपको पता होना चाहिए सब्ट्रैक्ट कब करते हैं, जब दोनों के डिफरेंट साइन होते हैं। सेम साइन होंगे तो ऐड कर देंगे, अगर दोनों प्लस के हैं, फोर प्लस टू तो सिक्स हो जाएगा, माइनस फोर माइनस टू है तो भी वो फिर माइनस सिक्स हो जाएगा। तो डिफरेंट साइन होने चाहिए, मैंने कहा डिफरेंट साइन रखो, और माइनस का चाहिए तो माइनस फोर प्लस टू करा, अगर प्लस का चाहिए होता तो मैं फिर फोर माइनस टू, प्लस का फोर करता और माइनस का टू करता, तो फिर मुझे ये मिल जाता। ठीक है, तो मैंने कहा भाई माइनस टू चाहिए तो माइनस फोर प्लस टू ये ले लिया मैंने नंबर्स, माइनस फोर और प्लस टू ये ले लिया। इनको प्लस करेंगे माइनस टू मिल जाएगा, इनको मल्टीप्लाई करेंगे फोर टू एट और माइनस की वजह से माइनस आ जाएगा। मेरे नंबर डिसाइड हो गए, मैंने यहाँ लिख लिया minus four x plus two x minus eight. ठीक है, करने के बाद पहले दोनों नंबर्स का मैंने कॉमन लिया, एक्स कॉमन ले लिया, बना x minus four plus two common लिया, बना x minus four, x minus four और एक्स प्लस टू। अच्छा इक्वल टू जीरो रख के चलूँगा क्योंकि मुझे जीरोस निकालने हैं तो मैं जीरो लेकर चल रहा हूँ। और दो चीज़ें आ गई, दो फैक्टर बन गए। भाई एक चीज़ और, पहचान क्या होती है, ये ब्रैकेट सेम होने चाहिए, एक्स माइनस फोर सेम होना चाहिए। अगर ये दोनों ब्रैकेट सेम नहीं है इसका मतलब कुछ गड़बड़ है। तो ये सेम है तो एक तो ये उठा के रख दिया, दूसरा एक्स प्लस टू ये आ गया। एक बार इसको इक्वल टू जीरो रखेंगे, x minus four is equal to zero, यहाँ से एक्स की वैल्यू आ गई फोर। एक बार इसको इक्वल टू जीरो रखेंगे, x plus two is equal to zero, x की वैल्यू आ गई माइनस टू। यहाँ से मैं कहूँगा ये मेरा अल्फा हो गया, किसी को भी अल्फा किसी को भी बीटा रख लो, अपनी मर्जी है। ये अल्फा हो गया, ये बीटा हो गया। अब क्या प्रूफ करना है कि alpha plus beta is equal to minus b upon a है और alpha into beta is equal to c upon a है। ए बी सी की वैल्यूज ये रही, अल्फा बीटा ये रहा, फटाफट से हो जाएगा अल्फा प्लस बीटा। अब तो बहुत आसान चीज होती है, मेन काम यही होता है यहाँ तक पहुंचना। अल्फा प्लस बीटा, अल्फा है फोर प्लस बीटा है माइनस टू, तो प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, फोर माइनस टू आंसर आ गया टू। ये हो गया alpha plus beta. Minus b upon a रखना है तो माइनस और बी की वैल्यू माइनस टू है, माइनस फॉर्मूले का और बी की वैल्यू माइनस टू है और अपॉन में ए की वैल्यू वन है। माइनस माइनस क्या हो गया प्लस, तो टू अपॉन वन आंसर आ गया टू। हम कहेंगे देख लो भाई अल्फा प्लस बीटा और minus b upon a equal आ रहे हैं, डन हो गया। सेकंड वाली जो प्रॉपर्टी थी अल्फा इंटू बीटा, तो अल्फा की वैल्यू क्या है फोर और इंटू बीटा की वैल्यू है माइनस टू, मल्टीप्लाई करके माइनस एट आ गया। सी अपॉन ए देख लेते हैं, सी की वैल्यू है माइनस एट अपॉन ए की वैल्यू है वन, आंसर क्या आ गया माइनस एट। जो इन्होंने कहा था वो प्रूफ करके दिखा दिया, हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। आगे सेकंड पार्ट पे four s square minus four s plus one. तो ज़रूरी नहीं है कि हमेशा एक्स अल्फाबेट का इस्तेमाल करे, एस अल्फाबेट का इस्तेमाल कर लिया, कोई बात नहीं। तो यहाँ से अगर मैं कंपेयर करूँ, भाई इतना तो अब थोड़ा सा स्पीड हम कर ही सकते हैं। पहले क्वेश्चन में हमने देख लिया a x square plus b x plus c, तो उसी तरीके से ये एस में है, कोई बात नहीं। तो जो स्क्वायर वाले के साथ था ये ए हो गया, ए की वैल्यू हो गई फोर, बी की वैल्यू हो गई माइनस फोर और सी की वैल्यू हो गई वन। ए बी सी पता चल गया, रख लिया क्योंकि ज़रूरत पड़ने वाली है। और दूसरी चीज़ हमें देखा था अभी लास्ट में कि जब हम मिडल वाले को इसको जब हम स्प्लिट करेंगे तो मुझे सम कितना चाहिए होगा, सम मुझे चाहिए होगा वही चीज़ जो यहाँ लिखी है यानी माइनस फोर। और प्रोडक्ट जो है वो मुझे कितना चाहिए, प्रोडक्ट मुझे चाहिए भाई कोने वाले, ये नंबर कितना है वन और ये नंबर कितना है फोर, इनको मल्टीप्लाई कर लो तो फोर वन ज़ा फोर, मुझे प्रोडक्ट चाहिए फोर, सम चाहिए इतना और प्रोडक्ट चाहिए इतना। फिर दोबारा से क्या काम करेंगे भाई, हमें पता है किस तरह से करा जाता है, जो नंबर है प्रोडक्ट वाला वो लेना है, फोर को लिया तो मैंने कहा यार फोर को एक तो मैं वन फोर ज़ा फोर लिख सकता हूँ, मल्टीपल्स इस तरह से लिख देते हैं, वन फोर ज़ा फोर, और क्या लिख सकते हैं हम फोर को, टू टू ज़ा फोर, उसको प्रोडक्ट को लेते हैं और मल्टीपल्स की फॉर्म में जो है वो डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। इसका इसकी वजह ये होती है कि हम एक बात के लिए श्योर होते हैं कि जब उन नंबर्स को मल्टीप्लाई करेंगे तो एटलीस्ट प्रोडक्ट मेरे पास तैयार है और मुझे उनसे सम का जुगाड़ लगाना है। जैसे लास्ट टाइम एट था तो मैंने क्या करा था कि एट लेके वन एट ज़ा एट और टू फोर ज़ा एट ऐसे किया था। तो मुझे ये पता था कि जो भी मैं नंबर्स लूंगा एटलीस्ट मेरा प्रोडक्ट श्योर है और बस मुझे सम का जुगाड़ यहाँ से लगाना है। इसी तरह से यहाँ पे कर रहे हैं। तो मैंने कहा यार यहाँ से अगर मुझे फोर चाहिए, अगर मैं इन दोनों नंबर, मुझे ये चाहिए ना सम माइनस फोर, तो गिन साइन सब साइन का तो हम हिसाब किताब बिठा लेंगे, गिनती देखो चार, अगर मैं इनको जोड़ूंगा तो पाँच आएगा, घटाऊंगा तो तीन आएगा, जुगाड़ नहीं बन रहा, इनको घटाऊंगा जीरो हो जाएगा, लेकिन जोड़ने पर चार बैठ रहा है। इसका मतलब ये ये है मेरा जो मुझे ज़रूरत है। दो और दो का हिसाब बनाओ, आप किस तरह से बनाओगे वो आपकी मर्जी है। आपको सम चाहिए माइनस का फोर, प्रोडक्ट फोर चाहिए, सम चाहिए माइनस का फोर। भाई अगर मैं दोनों को जोड़ूंगा तो आएगा फोर, पर फोर नहीं माइनस फोर चाहिए। तो मैंने कहा यार अगर ऐसा कर लूँ माइनस टू और माइनस टू तो ये माइनस फोर बन जाएगा, और जब मैं मल्टीप्लाई करूंगा minus two into minus two तो टू टू दा फोर, माइनस माइनस खत्म हो गया, आ गया। इसका मतलब मेरा जो चाहिए मुझे वो minus two and minus two. भाई नंबर ढूंढो, नंबर ढूंढने के बाद आप ये चीज़ देख लो कैसे करना है। उनका सम कर रहे हैं, जब सम करने पर चार मिल रहा है ठीक है, लेकिन प्लस का फोर नहीं माइनस का चाहिए, ठीक है तो माइनस के ले लिए। मतलब प्रोडक्ट लो, प्रोडक्ट वाले बंदे को लेके उसके फैक्टर्स करो, उसको स्प्लिट करो और वहां से नंबर डिसाइड कर लो सम को देख के। तो ये क्या हो गया फोर एस स्क्वायर, अभी और करेंगे एक आध क्वेश्चन तो क्लियर और अच्छे से हो जाएगा। Four S square minus two S minus two S plus one हो गया। पहले दो बंदे कॉमन लिए तो मैंने कहा एक तो एस कॉमन आ रहा है और यहाँ पे दो है यहाँ पे चार है तो टू भी कॉमन आ रहा है, तो टू एस कॉमन निकाल लिया, क्या बचा टू टू ज़ा फोर और एक एस बाहर निकाल लिया था, एक बच गया, माइनस टू एस पूरा बाहर निकाल लिया, वन बचा। अब इन दोनों में से मुझे कॉमन निकालना, मैंने कहा यार कुछ तो कॉमन आ नहीं रहा ना अल्फाबेट ना काउंटिंग, तो मैंने सोचा वन लिख लेता हूं मैं, लेकिन अगर मैं वन कॉमन लूंगा नॉर्मली क्योंकि कुछ नहीं आ रहा तो ये बचेगा माइनस का टू एस, वन कॉमन निकाला माइनस का टू एस। मैंने कहा यार ये तो ब्रैकेट में माइनस का टू एस आ जाएगा, ये तो कोई मैच नहीं हुआ भाई, यहाँ पे हो गया प्लस प्लस टू एस और यहाँ पे क्या बच रहा है माइनस का टू एस, गड़बड़ हो जाएगी। ये दोनों ब्रैकेट सेम होने चाहिए, तो दोनों ब्रैकेट सेम करने के लिए मैंने क्या फिर ऐसा करो कि माइनस वन ले लो, ये ब्रैकेट सेम होने चाहिए। तो मैंने माइनस वन कॉमन निकाल लिया। अब यहाँ क्या बचेगा, टू एस, और क्योंकि आपने माइनस कॉमन निकाला तो आपको यहाँ माइनस रखना पड़ेगा। और अब आप देख सकते हैं कि आपके ब्रैकेट जो हैं वो ये दोनों जो मुझे चाहिए थे ये सेम हो गए। तो ये दोनों ब्रैकेट सेम होते हैं, इनको उठा के एक बार यहाँ लिखा जाता है टू एस माइनस वन, और फिर जो बच गया टू एस माइनस वन, तो बाई चांस दोनों सेम ही आ रहे हैं, ठीक है। इज इक्वल टू जीरो लेकर चलना था, ये ले लिया हमने, ठीक है। ऐसा भी होता है सीन, हमने देखा एग्जैक्टली सेम आ रहे हैं, एक तो ये चीज़ लिख दी और टू एस माइनस वन ये रखा तो दोनों ही आ रहे हैं, तो ये इक्वल रूट्स आ गए आपके, इक्वल दोनों जीरो सेम आ जाएंगे। क्वाड्रेटिक में भी हम ये चीज़ करेंगे, उस केस में हम यहाँ पे डी की वैल्यू निकालते हैं और हम कहते हैं ये इक्वल रूट्स दे रहा है, तो यहाँ से एस की वैल्यू कितनी आ जाएगी, ये माइनस का वन उधर जाएगा प्लस का वन, और उसके बाद एस की वैल्यू आ गई हाफ। एक तो एस की वैल्यू यहाँ से हाफ आ गई, भाई इसको लोगे सेम चीज़ काम करोगे, two S minus one is equal to zero, S की वैल्यू यहाँ से भी हाफ आ रही है। तो दो चीज़ें हो गई हमारे पास, ये हो गया हमारा अल्फा और ये हो गया हमारा बीटा, ये अल्फा ये बीटा, ए बी सी हमें पता है। अब अपना काम वही जो अभी हमने लास्ट करा था वही दोबारा से कर लेते हैं। Alpha plus beta is equal to, alpha कितना है, अ, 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 अल्फा हाफ प्लस बीटा भी हाफ है, दोनों को ऐड करेंगे, ऐड करने के बाद बना जाएगा आधा और आधा जोड़ के एक हो गया। माइनस बी अपॉन ए की बात करेंगे, minus b upon a minus minus फॉर्मूले का जो उन्होंने दिया था, बी की वैल्यू माइनस फोर, इस चीज का ध्यान रखना है अच्छे से। माइनस फॉर्मूले का बी की वैल्यू माइनस फोर और अपॉन ए की वैल्यू है फोर, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा तो फोर अपॉन फोर कट के आ गया वन, ये भी वन ये भी one, alpha plus beta is equal to minus b upon a proof करना था, हो गया, जस्टिफाई कर दिया। सेकंड पार्ट इसका जो अल्फा इंटू बीटा वाला होता है, अल्फा इंटू बीटा, अल्फा की वैल्यू है हाफ इंटू बीटा की वैल्यू भी है हाफ, मल्टीप्लाई कर लिया वन अपॉन फोर आ गया। सी अपॉन ए, सी की वैल्यू कितनी है, सी की वैल्यू है वन और ए की वैल्यू है फोर, वन अपॉन फोर आ गया, हेंस प्रूव्ड। फिर से यही कह रहा हूं कि जिसको पता है, जिसको ये वाला क्वेश्चन क्लियर है, आगे बढ़ जाओ, नेक्स्ट टॉपिक जो है उस पर देख लो। Time Stamps इसीलिए लगा हुआ है, जिसको जिस चीज़ की ज़रूरत है। अगर किसी को लग रहा है यार ये वाले सारे पार्ट आते हैं, चौथे पार्ट में प्रॉब्लम है, पांचवें पार्ट में प्रॉब्लम है, आगे किसका लो देख लो, Time Stamps का यही फायदा हो गया है। अगला क्वेश्चन अपना ये है six x square minus three minus seven x. तो सबसे पहला काम ये है कि ये सही फॉर्म में नहीं है, इसको सही फॉर्म में करो। ऐसे ही करने लग जाओगे Middle Term Split तो गलत हो जाएगा। A x square plus b x plus c, पहले एक्स स्क्वायर वाला टर्म, फिर एक्स वाला टर्म, फिर ये हो गया। कंपैरिजन करते हैं, ए एक्स स्क्वायर, ए की वैल्यू आ गई थ्री, सॉरी सिक्स, बी की वैल्यू माइनस सेवन और सी की वैल्यू माइनस थ्री। ये ए हो गया, ए बी हो गया, सी हो गया, ये अपना ए बी सी हो गया। उसके बाद क्या करेंगे, Middle Term Split. अब सम कितना चाहिए, सम चाहिए माइनस सेवन, ये जो लिखा हुआ है माइनस सेवन। और प्रोडक्ट कितना चाहिए, ये छः है और ये माइनस तीन है, सिक्स थ्री एटीन और माइनस का, तो प्रोडक्ट जो है वो हो जाएगा माइनस एटीन, सम हो गया माइनस सेवन, प्रोडक्ट हो गया माइनस एटीन हो गया। भाई साइन पे फिलहाल ध्यान ना देते हुए सिर्फ हम नंबर लेंगे। मैंने जो बताया है तरीका Middle Term Split करने का, जो नंबर होता है उसको उठाया, 18 को लिया और 18 के फैक्टर बनाने शुरू करे। वन एटीन ज़ा एटीन, अगला नंबर आ जाओ टू, टू नाइन ज़ा एटीन, अगला नंबर आ जाओ थ्री, थ्री सिक्स ज़ा एटीन, फिर फोर से नहीं है, फाइव से नहीं है, फिर सिक्स थ्री ज़ा एटीन, फिर वो उल्टा पैटर्न चलने लग जाएगा तो नंबर रिपीट हो जाएंगे। सिक्स थ्री ज़ा एटीन, मैंने कहा यार ये तो फिर वही सिक्स थ्री, जैसे ही नंबर कोई सा रिपीट हो बस समझ जाओ कि अब उल्टा पैटर्न चलेगा, नंबर रिपीट हो रहे हैं वहीं रुक जाना है। थ्री पे हुआ, फोर था नहीं, फाइव था नहीं, सिक्स थ्री ज़ा एटीन, मैंने कहा यार ये तो सिक्स थ्री है तो वही आ रहे हैं, इसका मतलब अब ये नंबर रिपीट होंगे ऐसे ही। सेवन नहीं है, एट नहीं है, फिर नाइन टू ज़ा एटीन ये वाला आ जाएगा, फिर सीधे एटीन पे मिलेगा। तो बस यही नंबर है। नंबर आ गए। हम क्यों ये लेते हैं, प्रोडक्ट लिखने के बाद प्रोडक्ट को ही लेते हैं इसलिए ताकि मेरी ये कंफर्मेशन हो जाए कि एटलीस्ट जब मैं जो भी नंबर्स लूंगा उनको मल्टीप्लाई करूंगा तो कम से कम प्रोडक्ट तो मेरा तैयार है, 18 ही आएगा, that's for sure. चाहे मैं ये ले लूँ एटीन वन ज़ा एटीन होगा, ये ले लूँ नाइन टू ज़ा एटीन होगा, ये लूँगा थ्री सिक्स थ्री ज़ा एटीन हो जाएगा। तो ये कंफर्म हो गया। तो चलो इतना ठीक है। अब मुझे सम सेवन चाहिए तो मुझे सात का जुगाड़ चाहिए। भाई देखो यहाँ पे अट्ठारह एक जोड़ो उन्नीस, अट्ठारह में एक गया सत्रह, नहीं ये नहीं हो सकता क्योंकि मुझे सात नहीं मिल रहा है। प्लस माइनस छोड़ो, प्लस माइनस का सेट अभी हम कर लेंगे। यहाँ पर छः और तीन नौ, छः में से तीन गया तीन, सात नहीं मिल रहा है मुझे। मैंने बोला प्लस माइनस को छोड़ दो, वो अभी हम सेट कर लेंगे अपना। यहाँ पे मैं देख रहा हूँ अगर मैं जोड़ रहा हूँ नौ प्लस दो तो ग्यारह हो रहा है, लेकिन नौ में से दो घटा रहा हूँ तो सात आ रहा है, इसका मतलब घटाने पर ये मामला हो जाएगा। तो मुझे पता है कि मुझे सब्ट्रैक्ट करना है, सब्ट्रैक्शन होगी यहाँ पे। सब्ट्रैक्शन का मतलब ये होता है कि डिफरेंट साइन, सम होता है सेम साइन, सेम साइन होता है तो हम ऐड करते हैं, डिफरेंट साइन होते हैं तो हम सब्ट्रैक्ट करते हैं। तो डिफरेंट साइन करेंगे यहाँ पे, एक प्लस का लिया जाएगा एक माइनस का लिया जाएगा ताकि ये सब्ट्रैक्ट हो। अब अगर मैं नाइन माइनस टू कर देता हूं तो फिर आएगा ये सेवन, लेकिन अगर मैं माइनस नाइन प्लस टू करता हूं, क्योंकि माइनस का नौ प्लस का दो तो डिफरेंट साइन होता है, इसका कॉन्सेप्ट है कि अगर डिफरेंट साइन हो आप सब्ट्रैक्ट कर दो तो नौ में से दो गया सात और बड़े नंबर का निशान लगता है, तो बड़ा नंबर कौन है नाइन, तो इस वजह से सब्ट्रैक्शन का निशान लगेगा। यहाँ पे भी यही करा था हमने, नौ में से हो गया सात, बड़ा नंबर नाइन था वो प्लस का, तो इसलिए ये हो गया। तो मुझे क्या चाहिए था, माइनस का सेवन, आ गया माइनस का सेवन। इसका मतलब मैं नंबर लूंगा minus nine and two, minus nine plus two minus seven, और मल्टीप्लाई में तो वो हो ही रहा है माइनस नाइन इंटू टू माइनस अट्ठारह। तो बस हमें इतना करना है यार। यहाँ से कितना सिंपल था, ये लिए नंबर, फैक्टर लिखे, हाथों हाथ देखते चले गए, हाँ भाई कहाँ हो रहा है कहाँ नहीं हो रहा। देखा नौ में दो गया सात, मैंने कहा भैया हो गया सात, और मुझे यहाँ से पता भी चल गया कि मुझे घटाना है। वो घटाने में भी ये देख लो कि यार अगर प्लस का सात चाहिए होता तो नौ माइनस दो कर लेते, लेकिन माइनस का चाहिए था तो मैंने कहा भाई नौ माइनस का करो, माइनस नौ प्लस सात, ताकि बड़ा नंबर माइनस का रहे, ताकि ये चीज़ ही आए। ये नंबर डिसाइड हो गया, कुछ मुश्किल था, कुछ भी मुश्किल नहीं है, बहुत आसान है। माइनस नौ प्लस दो लिख लेते हैं अब यहाँ पे, भाई ये तो ऐसे ही लिखा रहेगा सिक्स एक्स स्क्वायर, बीच वाले नंबर की जगह मैं लिख दूंगा माइनस नौ प्लस दो, Minus nine x plus two x हो गया जो वहां से डिसाइड हुआ था, और minus three is equal to zero हो गया। बस ये इसकी जगह ये दो चीजें लिख दी। अब क्या करना है, अब कॉमन ले लो, पहले दो में से कॉमन, तो एक तो एक्स स्क्वायर एक्स है तो एक्स कॉमन आ गया, दूसरा थ्री के टेबल में ये जाएगा, थ्री के टेबल में थ्री टू ज़ा सिक्स, थ्री थ्री ज़ा नाइन, तो मैंने कहा थ्री कॉमन ले लो, तो क्या बचेगा थ्री टू ज़ा सिक्स और एक एक्स, क्योंकि एक निकाल चुके थे, माइनस लगा था लगा दिया, थ्री थ्री ज़ा नाइन और एक्स था लेकिन मैं ऑलरेडी बाहर निकाल चुका था, तो अब मुझे यहाँ अंदर लिखने की जरूरत नहीं है। ये हो गया। प्लस यहाँ पे कुछ भी कॉमन नहीं है, वन निकाल लो, टू एक्स माइनस थ्री। मैंने बोला था पहचान क्या होती है, पहचान ये होती है कि दोनों ब्रैकेट सेम होने चाहिए, सेम है। अगर ब्रैकेट अलग आ जाए मतलब गलती करिए, क्रॉस चेक कर लेना वापस पीछे जाके, कहीं ना कहीं गड़बड़ हुई होगी। Two x minus three, three x plus one is equal to zero, एक बार ये वाला ब्रैकेट ले लेंगे, two x minus three is equal to zero, x की वैल्यू कहाँ आ जाएगी वहां से, two x is equal to minus का उधर गया प्लस में, x is equal to three upon two, ये चीज हो गई। दूसरा three x plus one is equal to zero, three x is equal to minus one, x is equal to minus one upon three, दो वैल्यूज आ गई मेरे पास। अब यही चीजें आप देख रहे हैं बार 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 रिपीट हो रही हैं। दो फैक्टर आए, दोनों को लिया, एक को मैंने कह दिया अल्फा, एक को मैंने कह दिया बीटा, और फिर वही सेम काम, अल्फा प्लस बीटा, अल्फा की वैल्यू है थ्री बाय टू प्लस बीटा की वैल्यू है minus one by three, plus minus minus हो जाएगा। अब एलसीएम लिया जाएगा, टू और थ्री का एलसीएम सिक्स, टू थ्री ज़ा सिक्स, थ्री थ्री ज़ा नाइन, माइनस थ्री टू ज़ा सिक्स, ये हो गया two, seven by six, seven by six आ गया। दूसरी चीज माइनस बी अपॉन ए, भाई अगर किसी को जो है वो प्रॉब्लम्स होती हो एलसीएम लेने में, या किसी को ये प्रॉब्लम होती हो कि यार ये कैसे माइनस हो जाता है, जैसे टू प्लस थ्री फाइव है लेकिन minus two minus three minus five है, लेकिन मल्टीप्लाई करते हैं तो फिर वो minus two into minus three वो सिक्स हो जाता है। अगर इस तरह की भी प्रॉब्लम है किसी को तो फिर मुझे बताओ, तो उसके लिए एक अलग से वीडियो बना दूंगा, क्योंकि ये बहुत बेसिक चीज़ है। अगर फिर भी मुझे लगता है कि हाँ यार प्रॉब्लम्स आ रही हैं बच्चों को, तो फिर इस पर भी एक अलग वीडियो बन जाएगी। ये आ गया seven by six, minus b by a कितना है, माइनस की वैल्यू क्योंकि फॉर्मूला की है, और बी है माइनस सेवन, भाई माइनस फॉर्मूले का बी की value minus seven upon a है सिक्स, तो माइनस माइनस प्लस हो गया सेवन अपॉन सिक्स। देखो भाई alpha plus beta seven upon six आया, minus b upon a seven upon six आया, तो alpha plus beta is equal to minus b upon a, hence proved. Next part पे आएंगे अल्फा इंटू बीटा।
अल्फा इंटू बीटा कितना हो जाएगा, अल्फा की वैल्यू कितनी है वो रही three upon two into beta की वैल्यू है minus one upon three, three से थ्री कट गया, आंसर आ गया माइनस वन अपॉन टू। ये आ गया अल्फा इंटू बीटा। अभी सी अपॉन ए की बात करते हैं, सी की वैल्यू है माइनस थ्री अपॉन ए की वैल्यू है सिक्स। वैल्यूज इसीलिए वहां लिख दी थी ताकि फटाफट से आपको दिख जाए। Minus one upon two hence prove. Next question पे चलते हैं। चौथा पार्ट आ गया। चौथा पार्ट थोड़ा सा अलग सा लग रहा है, ऑड लग रहा है। मैंने कहा यार ये कैसा सा है, इसमें तो मतलब Middle Term Split कैसे करूंगा यार। Middle Term Split नाम ही रखा हमने, Middle Term Split, मतलब तीन टर्म हो तो बीच वाले को हटा दो, that is Middle Term Split. यहाँ तो तीन टर्म ही नहीं है। अगर मैं कंपेयर करूं, पहली बात तो x की जगह u है, कोई बात नहीं, तो हम कहते थे a x square plus b x plus c, तो एक्स स्क्वायर वाला जो होता था वो a हो जाता था, तो ये a हो गया। बी एक्स होता था, बी यू है इसमें कोई नहीं, that's the same thing, वो हम बस x की जगह u use कर रहे हैं, तो हम वही उसी तरह से दिमाग में इमेजिनेशन लेके चलें तो ए एक्स स्क्वायर तो एक्स स्क्वायर वाले के साथ ए, तो ये ए हो गया, प्लस बी एक्स होता था तो ये माइनस वो सॉरी एट हो गया, और सी क्योंकि है ही नहीं तो जीरो, सी वाला बंदा ही नहीं है। हम देखते थे ना A x square B x, एक एक्स स्क्वायर वाला होता था, फिर एक एक्स होता था, फिर एक वो बंदा जिसके साथ कोई अल्फाबेट नहीं है, यहाँ वो ऐसा कोई बंदा है ही नहीं, जब नहीं है मतलब जीरो। ये ए बी सी हो गए, और यहाँ पे अब क्योंकि हमें सॉल्व करना होता है तो हम इज इक्वल टू जीरो लेकर चलते हैं, क्योंकि तभी हम कंपैरिजन कराते हैं और तभी हम कहते हैं कि ये मेरे दो जीरोस हैं। अब यहाँ पे क्या करना है, Middle Term Split तो हट गया। अब आप कंफ्यूज रहोगे ये क्या हो रहा है, ये कैसे करेंगे, ये और आसान है, ये बहुत ज्यादा आसान क्वेश्चन है। कुछ नहीं, जब Middle Term Split ही नहीं है तो छोड़ो, खत्म करो फिर। जब तीसरा नंबर ही नहीं है, मिडिल टर्म ही नहीं है तो स्प्लिट कैसे करोगे? तो दो ही टर्म है, दोनों में से कॉमन निकाल लो। तो मैंने देखा यहाँ पे you square है और यहाँ पे यू है, तो एक तो you common निकल जाएगा, दूसरा मुझे दिखा फोर वन ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, फोर के टेबल में जा रहा था ये, तो मैंने फोर निकाल लिया, कॉमन निकाल लिया। अब क्या बचा, फोर कॉमन निकाल चुका हूँ, you square में से एक यू निकाल लिया, लेकिन अभी एक यू बचा है, प्लस एक यू था मैंने वो निकाल लिया, लेकिन फोर है तो फोर टू ज़ा एट is equal to zero. भाई पहले अभी तक क्या हो रहा था, अभी तक दो ब्रैकेट बनते थे, x plus two x plus three, ये और ये, ये और ये। अब के बाद दो ब्रैकेट नहीं बने, कोई बात नहीं, एक तो ब्रैकेट ये बना और ये भी तो खुद में एक बंदा है। एक बार इसको इक्वल टू जीरो पुट करो, four u is equal to zero, यहाँ से u is equal to zero multiply से डिवाइड में चला जाएगा, जीरो अपॉन फोर मतलब जीरो हो गया। एक तो ये चीज आ गई u is equal to zero, दूसरा u plus two is equal to zero, यहां से u की वैल्यू कितनी आ गई, माइनस टू, प्लस का टू उधर गया, माइनस का टू हो गया, तो ठीक है, बढ़िया है। दो वैल्यूज चाहिए थी ना, आ गई दो वैल्यूज, दो दो हमारे जीरोस हो गए, एक अल्फा एक बीटा हो गया। ए बी सी हमारा तैयार है। फिर हमेशा की तरह वही काम दोबारा करते हैं, अल्फा प्लस बीटा, अल्फा कितना है जीरो प्लस बीटा है माइनस टू, तो प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, जीरो माइनस टू, आंसर आ गया माइनस टू। फिर माइनस बी अपॉन ए कर लेते हैं, तो माइनस माइनस हो गया, बी की वैल्यू एट अपॉन ए की वैल्यू है। भाई ध्यान से रखना होता है, अगर बी भी अपने साथ माइनस लेकर आता है, हमने करा हुआ है, हम वो भी साइन लगाते हैं। तो बी तो फॉर्मूले का है, और ओ सॉरी ये जो नेगेटिव है ये फॉर्मूले का है, और फिर बी एट अपॉन ए काट दिया, माइनस टू सेम आ गया। सेकंड पोर्शन पर आ जाते हैं, अल्फा इंटू बीटा, तो अल्फा कितना है जीरो इंटू बीटा कितना है माइनस टू, मल्टीप्लाई होकर जीरो हो गया। और सी अपॉन ए की जब बात करेंगे तो सी है जीरो अपॉन ए है फोर, ये चीज़ भी जीरो हो गई। हेंस प्रूव्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। फिफ्थ पार्ट आ गया अपना टी स्क्वायर माइनस फिफ्टीन। अब फिर से ये वही चीज़ है यार, Middle Term Split कैसे करें, दो ही टर्म है तो पहले ए बी सी लिख लेते हैं फिर देखते हैं आगे। तो ए बी सी का हिसाब क्या होता है, ए एक्स स्क्वायर, भाई स्क्वायर वाला, अच्छा यहाँ पे टी है तो ठीक है यार, कभी एस ले रहा है, कभी यू ले रहा है, कभी टी ले लिया, कभी एक्स होता है। तो ए एक्स स्क्वायर मुझे पता है एक्स स्क्वायर वाले के साथ, तो यहाँ पे कुछ नहीं है मतलब वन है, तो ए एक्स स्क्वायर, स्क्वायर वाले के साथ का ए प्लस बी एक्स, यानी यहाँ पे क्योंकि टी है तो मैं टी एक्सपेक्ट कर रहा था, तो टी के साथ कुछ होना चाहिए था बट बंदा ही गायब है। ए एक्स स्क्वायर तो मुझे दिख गया स्क्वायर वाला, मैंने कहा भाई वन है, प्लस बी एक्स तो वो वाला बंदे गायब है, मतलब यहाँ पे टी है तो टी एक्सपेक्ट कर रहा था ना मैं कि two T five T seven T कुछ लिखा होता, टी वाला बंदा ही नहीं है, इसका मतलब वो जीरो है। मतलब वी कैन से लाइक के T square plus zero T minus fifteen, इस तरह से है वो, वो बंदा ही नहीं है तभी लिखा नहीं हमने, जीरो टी होगा तो जीरो हो गया, तो लिखा नहीं आपने, तो वो चीज़ क्या हो गई जीरो। और सी कितना हो गया माइनस फिफ्टीन, जो अकेले बंदा पड़ा होता है वो सी होता है, जो किसी अल्फाबेट के साथ नहीं यहाँ पे पड़ा है, तो सी माइनस फिफ्टीन हो गया। क्लियर है, ये हो गया हमारा ए बी और सी। उसके बाद जब हमें सॉल्व करना है तो क्या करते हैं, इक्वल टू जीरो लेकर चलते हैं। और फिर से वही चीज़ है, आ, हमारा यहाँ पे कोई सीन वैसा नहीं बन रहा कि Middle Term Split वाला तीन टर्म नहीं है, तो हमें डायरेक्ट सॉल्व करना है। लास्ट टाइम क्या करा हमने, कॉमन निकाल लिया, अब इसमें कॉमन भी नहीं निकल सकता क्योंकि यहाँ पे अल्फाबेट है, सिर्फ अल्फाबेट है और यहाँ पे सिर्फ काउंटिंग है। तो मैं कह रहा हूँ यार इससे आसान क्या होगा, वहाँ पे कॉमन लिया था, यहाँ पे कॉमन भी नहीं लेना। T square is equal to fifteen, T square is equal to उधर भेज दिया फिफ्टीन, तो ऐसा टी की वैल्यू क्या आ जाएगी, टी की वैल्यू क्या आ जाएगी, स्क्वायर है अंडर रूट लगाएंगे तो रूट फिफ्टीन। लेकिन भाई ध्यान रखना दो वैल्यूज होनी चाहिए, दो। हम लोग क्या करते हैं जनरली सिर्फ एक वैल्यू लेके काम शुरू कर देते हैं। यार एक बात बताओ, अगर x की वैल्यू, अगर x square is equal to four है, अगर x square is equal to four है तो आप क्या करते हो, x की वैल्यू लिख लेते हो टू। भाई टू क्यों होगी, प्लस टू भी होगी और माइनस टू भी होगी, दोनों वैल्यू होगी। कैसे, अगर टू का स्क्वायर करोगे तो आएगा फोर और माइनस टू का स्क्वायर करोगे तो क्या आ जाएगा, अरे तो भी तो फोर आएगा। स्क्वायर करने पर नेगेटिव खत्म हो जाता है, नेगेटिव खत्म हो जाएगा, ये फिर भी फोर रहेगा, तो नेगेटिव टू का स्क्वायर भी फोर आ रहा है। इसका मतलब जब आपने फोर का अंडर रूट करना है तो टू भी आंसर हो जाएगा और माइनस टू भी आंसर हो जाएगा। ठीक है, टू का स्क्वायर भी फोर होता है और माइनस टू का स्क्वायर भी फोर होता है, तो दोनों नंबर आपके सही होते हैं। जब भी अंडर रूट करो प्लस और माइनस दोनों वैल्यूज लो। तो यहाँ पर मैं कह रहा हूँ टी की वैल्यू रूट फिफ्टीन तो होगी, लेकिन सिर्फ प्लस नहीं भाई, प्लस रूट फिफ्टीन भी होगी और माइनस रूट फिफ्टीन भी होगी। तो मैं यहाँ कहूँगा टी इज इक्वल टू एक तो रूट फिफ्टीन हो गया और एक तो मैं कहूँगा t is equal to minus root fifteen हो गया। ठीक है, यहाँ पर फैक्टर वाला ब्रैकेट वाला हिसाब बना नहीं, हमने डायरेक्टली रूट फिफ्टीन को उधर भेज दिया, प्लस हो गया। फिर हमने कहा भाई अंडर रूट कर दो तो अंडर रूट फिफ्टीन, लेकिन प्लस माइनस, क्योंकि अंडर रूट का सीन हमने देखा जब भी ऐसे आप नंबर का अंडर रूट करोगे प्लस माइनस दोनों आने चाहिए। तो एक ये हो गया, ये मेरा अल्फा है, एक ये हो गया, ये मेरा बीटा है। ए बी सी की वैल्यू ऊपर लिख चुके हैं, आ जाते हैं अपने फिर उसी पुराने काम पर। अल्फा प्लस बीटा, अल्फा कितना है रूट फिफ्टीन है, प्लस बीटा कितना है माइनस रूट फिफ्टीन है, प्लस माइनस माइनस हो जाएगा root fifteen minus root fifteen, answer हो जाएगा जीरो। ये हो गया sum. Minus b upon a की बात करते हैं, माइनस बी की वैल्यू है जीरो अपॉन ए की वैल्यू है वन, क्या हो गया जीरो। अल्फा प्लस बीटा और minus b upon a, hence proof जो आप कहते हैं कि इक्वल होने चाहिए, कर दिया हमने। सेकंड पार्ट आ जाएंगे इसका, अल्फा इंटू बीटा। तो अल्फा कितना है रूट फिफ्टीन इंटू बीटा कितना है माइनस रूट फिफ्टीन। तो एक तो माइनस मल्टीप्लीकेशन में माइनस आ गया तो माइनस तो रहेगा, और रूट फिफ्टीन रूट फिफ्टीन, भाई रूट जब दो बार है root fifteen into root fifteen तो क्या बचेगा फिफ्टीन, रूट रूट हो गए मल्टीप्लाई हो गए, root fifteen into root fifteen तो रूट खत्म, माइनस फिफ्टीन आ गया। और c upon a, c upon a का क्या सीन है, सी कितना है, सी है माइनस फिफ्टीन अपॉन वन यानी माइनस फिफ्टीन, हेंस प्रूव्ड। ये कैसे हुआ है भाई, देखो कैसे क्या हुआ है यार, ये कैसे आप कहते हो root three into root three three हो जाता है, होता कैसे यार, दोनों रूट में आ गए ना तो हम क्या करते हैं, हम कहते हैं यार एक साथ आ जाओ, अंदर आ जाओ रूट के, और अंडर रूट हमने सीखा हुआ है स्क्वायर रूट कैसे करा जाता है, हम लोग हमेशा फैक्टर लिया करते थे। जब root three into root three आया तो मैंने कहा भाई दो दो हैं रूट के अंदर एक साथ आ जाओ, थ्री और ये वाला थ्री। अब जब ये जोड़ा बन गया तो हम कैसे करते थे, स्क्वायर रूट में ऐसी तो करते थे, रूट के अंदर अगर जोड़ा बन जाता था तो हम कहते थे भाई ये एक बंदा बाहर आ जाएगा, root three into root three दो बार है, पेयर बना के बाहर आ गए, करते थे ना, पेयर बन गया तो बाहर आ जाएगा, थ्री बन गया, ऐसे यहाँ पे दो बार फिफ्टीन है, रूट बना, रूट के बाहर आ गया, फिफ्टीन बन गया। खैर ये क्वेश्चन हो गया। इस वाले क्वेश्चन का एक लास्ट पार्ट है, सिक्स पार्ट, वो भी देख लेते हैं। तो ये लास्ट पार्ट आ गया, three x square minus x minus four. फिर हमेशा की तरह फटाफट से लिख दे रहा हूँ मैं, ए की वैल्यू कितनी हो रही है, ए की वैल्यू हो गई थ्री, बी की वैल्यू हो गई माइनस वन और सी की वैल्यू हो गई minus four. A x square plus b x, x के साथ में कुछ नहीं है मतलब वन है और नेगेटिव भी है तो माइनस वन माइनस फोर, ये चीज़ हो गई इक्वल टू जीरो रख लेते हैं क्योंकि हमें सॉल्व करना है। Middle Term Split करना है, सम कितना चाहिए होगा अब हमें यहाँ पे, अगर हम देख रहे हैं बीच वाला नंबर क्या है माइनस वन, मतलब मुझे सम माइनस वन चाहिए और मेरा प्रोडक्ट कितना चाहिए, तो प्रोडक्ट हमने सीखा है कैसे करते हैं, इस वाले को और इस वाले को मल्टीप्लाई करो, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व और माइनस भी लगाए, तो मुझे सम चाहिए माइनस वन और मेरा प्रोडक्ट ये माइनस ट्वेल्व। कैसे बताया था तरीका, नंबर लो और फैक्टर कर लो। तो मैं ट्वेल्व को कह सकता हूँ वन ट्वेल्व ज़ा ट्वेल्व, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व। नंबर वन से शुरू करो करो वन ट्वेल्व ज़ा, अगला नंबर टू, अगर हो रहा है तो हो रहा है, नहीं हो रहा है तो छोड़ दो। हो रहा था यहाँ पे टू सिक्स ज़ा, फिर मैं नेक्स्ट पे आया थ्री, थ्री फोर ज़ा हो गया। नेक्स्ट पे मैं आया तो फोर था, फोर थ्री ज़ा, तो मैंने कहा ये तो नंबर एग्जैक्टली सेम पेयर रिपीट हो रहा है, मतलब बस अब आप स्टॉप कर जाओ यहीं पे, इसके आगे नहीं जाने की जरूरत है। अब इनमें जुगाड़ लगा लो, देख लो मुझे सम क्या चाहिए, वन चाहिए। माइनस माइनस आपको पता है एडजस्ट हम लोग कर लेते हैं भाई। बारह और एक जोड़ोगे तेरह, बारह में से एक क्या ग्यारह, ना नहीं बन रहा, ना प्लस करके ना माइनस करके। छः और दो, छः और दो जोड़ोगे आठ हो जाएगा, सब्ट्रैक्ट करोगे तो छः में से दो हो गया चार, ये भी नहीं हो रहा। चार और तीन सात नहीं हो रहा, लेकिन चार में से तीन घटाओगे तो है, होप है। चार और तीन जब घटा रहे हैं तो एक आ रहा है, इसका मतलब my numbers are four and three. अभी प्लस माइनस डिसाइड करना है, क्योंकि अब मैं सब्ट्रैक्ट करने जा रहा हूँ, ऑब्वियसली सब्ट्रैक्ट करूंगा तो एक प्लस होगा एक माइनस होगा, कौन प्लस होगा कौन माइनस होगा। भाई मैं देख रहा हूं कि सम मुझे फाइनल आंसर माइनस का चाहिए, यानी कि माइनस का नंबर बड़ा होगा, तो मैं कहूंगा माइनस फोर ले लेते हैं और थ्री ले लेते हैं। Minus four plus three minus one होगा और minus four into three minus twelve. Number मेरे ये आ गए। देखो तरीका अब आपको बता चुका हूँ, इतने क्वेश्चन कर लिया, आई होप क्लियर हो गया होगा। यार क्लियर हो गया होगा तो शेयर कर दो, लाइक कर दिया करो, और जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं करा थोड़ी शर्म कर लो और सब्सक्राइब कर दो। Three x square minus four x, अब धीरे धीरे जो है वो मैं भी सीखने लगा हूँ ऐसे, कैसे बीच बीच में कैसे कहाँ वो डायलॉग मारना है सब्सक्राइब वाला, है ना। पहले बोलता नहीं था, अभी सीख रहा हूँ। पहले दो में से कॉमन निकालेंगे। तरीका क्या है भाई, तरीका ये थ्री एक्स स्क्वायर लिख दिया, बीच वाले नंबर की जगह मैंने माइनस फोर प्लस थ्री ये लिख दिया, उठा के हटाओ इसको और ये लिख दो माइनस फोर प्लस थ्री, और ये फिर ये नंबर ये लगा दिया, दैट्स इट। मतलब बीच वाले की जगह इनको उठा के ऐसे पुट कर देना होता है। पहले दो बंदों में से कॉमन, कॉमन निकाल लिया है पहले दो बंदों में से, और अब क्या करना है, कॉमन निकालना है। तो x दिख रहा है मुझे, लाइन खींच देता हूँ इसलिए कि भाई इन दोनों को देख रहे हैं तो बाकियों को छोड़ दूं। इन दोनों पे ध्यान दिया, मैंने देखा गिनती कुछ कॉमन नहीं निकल रही, लेकिन x कॉमन निकल रहा है। x कॉमन निकला, यहाँ से बचा three x, there there is negative four हो गया, प्लस यहाँ से कुछ भी कॉमन नहीं है, कुछ भी कॉमन नहीं है, तो बस वन लिख दिया, थ्री एक्स माइनस फोर। और मुझे दिख रहा है कि हाँ भाई ब्रैकेट सेम बना है, इसका मतलब मैं सही रास्ते पर जा रहा हूँ। तो थ्री एक्स माइनस फोर, यही पहचान है इसकी कि ब्रैकेट सेम होनी चाहिए, थ्री एक्स माइनस फोर और x plus one is equal to zero. एक बार इसको पकड़ा, three x minus four is equal to zero, यहाँ से three x is equal to four और x is equal to four upon three. This is my first zero, जिसको हम अल्फा कह देंगे। उसके बाद ये वाला बंदा x plus one is equal to zero, x की वैल्यू माइनस वन हो गई, इसको हम बीटा कह देंगे। भाई अल्फा बीटा आ गया।
ए बी सी पता चल गए। अब जो तरीका जो हमारा काम है, अल्फा प्लस बीटा, अल्फा की वैल्यू है four upon three plus beta की वैल्यू है minus one, plus minus minus हो जाएगा four upon three minus one. अभी इसे सॉल्व करना है, नीचे कुछ नहीं है तो वन लगा लिया, एलसीएम लिया थ्री आ गया, four minus three, four minus three, चार में से तीन गया बचा क्या एक, चार में से तीन गया बचा एक, वन अपॉन थ्री। भाई फिर से कह रहा हूं, अगर किसी को एलसीएम वगैरह में इन सब चीज़ों में फ्रैक्शन सॉल्व करने में प्लस माइनस वाली चीज़ों में प्रॉब्लम है तो बिल्कुल खुल के बता दो, कोई किसी को पहचानता नहीं यहाँ पे कि कौन बंदा है। कमेंट में लिख दोगे, क्लासरूम में तो बैठे नहीं हो कि बाकी लोग मजाक उड़ाएंगे, कमेंट में लिख दो, जेन्युइनली बता दो, अलग से एक प्रॉपर से एक वीडियो बना दूंगा, छोटी सी बन जाएगी, दस मिनट में सारा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। अल्फा प्लस बीटा हो गया और माइनस बी अपॉन ए हो गया। आप लोग प्रॉब्लम अपनी बताओगे नहीं तो फिर मैं सॉल्व कर नहीं पाऊंगा, तो वो बताना ज़रूरी है। Minus b upon a, minus फॉर्मूले का बी की वैल्यू खुद माइनस है, ये बड़े चक्कर हैं, एक तो ये माइनस वो अपना माइनस अलग ले आता है, तो माइनस ये और बी की value minus one upon a की वैल्यू थ्री है, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा तो वन अपॉन थ्री, यहाँ भी वन अपॉन थ्री, यहाँ भी वन अपॉन थ्री, डन हो गया पहला। सेकंड पार्ट पर आ जाते हैं। सेकंड पार्ट क्या होता है, अल्फा इंटू बीटा वाला, अल्फा इंटू बीटा, अल्फा है कितना four upon three into beta है माइनस वन, मल्टीप्लाई कर लेते हैं, four one the four minus four upon three, ये हो गया अल्फा इंटू बीटा, और फिर सी अपॉन ए करते हैं, सी अपॉन ए, सी की वैल्यू कितनी है माइनस फोर अपॉन ए की value three, minus four upon three minus four upon three. भाई इसी के साथ में ये सारे क्वेश्चन हो गए। फर्स्ट फर्स्ट क्वेश्चन जो है, अभी अगला क्वेश्चन बाकी है, वो और कर लेते हैं, एक्सरसाइज खत्म कर देंगे, वीडियो भी खत्म कर देंगे, फिर एक अगली वीडियो आएगी उसमें चैप्टर ही निपटा देंगे। ये आ गया हमारा question number two. Question number two में छह पार्ट हैं, तीन मैं बता दे रहा हूँ, तीन आपको पता चल जाएंगे तो तीन फिर आप अपने आप कर लोगे, बहुत आसान है। यहाँ पे इन्होंने जो दो नंबर दिए, आप पढ़ोगे क्वेश्चन तो इन्होंने कहा है form a quadratic polynomial whose sum of zeros and product of zeros are given respectively। मतलब ये जो पहला नंबर है वो सम ऑफ जीरोस है, ये सम दिया हुआ है, और ये जो बाद में दिया है ये प्रोडक्ट है। तो इन्होंने सम और प्रोडक्ट हमें दे दिए हैं कि भाई ये आपको गिवन है रिस्पेक्टिवली, और अब आप इनकी इक्वेशन बनाओ, क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनाओ। हमने कहा ठीक है, क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल बनाना है। तो हमने कहा यार सम जो होता है ना वो तो माइनस बी अपॉन ए होता है, हमें पता है sum is equal to minus b upon a, तो वहां से मैंने कहा यार minus b upon a is equal to one upon four, minus b upon a ये तो ये इतना है, ये लिख दिया। और इसी के साथ में मैंने कहा यार प्रोडक्ट तो सी अपॉन ए होता है, तो c upon a is equal to minus one, ये कर लिया। अब यहाँ कुछ नहीं है नीचे, मतलब वन है, ये करा। बस एक चीज का ध्यान ये रखना है कि डिनोमिनेटर सेम हो। यहाँ पे डिनोमिनेटर फोर है, यहाँ पे मैंने क्या वन है, इसको फोर बनाओ। क्यों? क्योंकि मुझे ये दिख रहा है कि इधर भी ए है इधर भी ए है, तो मैं कंपेयर कर लूंगा फिर वहां से। तो यहाँ पे फोर है, मैंने कहा इधर भी फोर बनाओ, तो नीचे ऊपर फोर से कर लेते हैं।
हो गया। अब ये क्या बन गया, ये बन गया माइनस फोर, वन फोर दा फोर हो गया, माइनस फोर अपॉन फोर, ये हो गया सी अपॉन ए। अब मैं कंपेयर करूंगा, अब जब मैं यहाँ से कंपेयर करूंगा तो ए यहाँ भी फोर है, यहाँ भी फोर, तो मतलब सही है भाई, इसीलिए मैंने डिनोमिनेटर सेम करा था ताकि मैं आराम से कंपेयर कर सकूं। अब मेरे ए की वैल्यू कितनी हो गई, on comparing we get A is equal to four minus B is equal to one, तो वहां से ये माइनस उधर चला जाएगा और बी की वैल्यू माइनस वन हो जाएगी, ठीक है, और सी की वैल्यू माइनस फोर। अब आप ये मत कहना कि भाई यहाँ से माइनस उधर भेजा था तो वो प्लस में चला गया, वो ऐसा होता है कि अगर माइनस वन था ऐसे लिखा होता और माइनस का वन होता तो वहां पे जाता, वो प्लस का वन हो जाता। यहाँ पे ये मल्टीप्लीकेशन में था, इट वॉज माइनस वन, तो जब वो मल्टीप्लाई में गया, जब वो यहाँ मल्टीप्लाई में था वहां से ऐसे मैंने डिवाइड में भेजा, b is equal to one upon minus one, तो फिर वो माइनस ऊपर शिफ्ट हो गया and that is minus one, तो माइनस वन यहाँ पे था वो ट्रांसफर कर दिया, उधर चला गया। मुझे ए पता चल गया फोर, बी की वैल्यू नेगेटिव वन, सी की वैल्यू नेगेटिव फोर, ये इतना हो गया। अब मेरी जनरल फॉर्म होती है a x square plus b x plus c. देखो यार बहुत सी कुछ चीजें ऐसी होती हैं, जैसे ये वाली जो चीज मैंने ऐसे ही सोचा एक बार ऐसी बता दूं, ये बहुत बेसिक बहुत कॉमन चीजें हैं। तो फिर वही कह रहा हूँ, अगर किसी को बहुत बहुत बेसिक चीज़ों में कंफ्यूजन है, कुछ प्रॉब्लम होती है, मुझे बताओ, अलग से बताओ, फिर देखेंगे उनको। A x square plus b x plus c is the general form. मैंने कहा यार ए की जगह फोर पुट कर दो, फोर एक्स स्क्वायर, बी की जगह माइनस वन पुट कर दो और सी की जगह माइनस फोर पुट कर दो। ये हो गया आपका पॉलिनोमियल तैयार। फटाफट से ऐसे ही आगे वालों पर आ जाते हैं, यही काम अब हमें सब में करना है। नेक्स्ट पे आ जाते हैं। मैंने कहा ये तो सम है, माइनस बी अपॉन ए, ये हो गया रूट टू, और फिर सी अपॉन ए, ये कितना हो गया, ये हो गया वन अपॉन थ्री हो गया। नीचे कुछ नहीं है मतलब वन है, नीचे कुछ नहीं है का मतलब वन है। तो अब मैंने देखा यार यहाँ पे थ्री है, तो अब यहाँ पे आपको थ्री बनाना पड़ेगा। तो थ्री बनाने के लिए ऊपर नीचे थ्री से मल्टीप्लाई कर दो, ये क्या बन गया three root two upon three, हो गया काम। अब कंपेयर कर लेते हैं, मुझे यही काम करना था, मैंने यार सेम कर लेते हैं, इधर थ्री है तो यहाँ थ्री बना लो, तो ऊपर नीचे कर लिया, ये three root two upon three हो गया। नाउ लेट्स कंपेयर, जब हम कंपेयर करेंगे तो मैंने देखा नीचे ए है और ये थ्री आ रहा है, मतलब ए की वैल्यू कितनी हो गई, ए हो गया मेरा थ्री, और minus b root three, three root two हो गया, तो ये माइनस उधर भेज देंगे, बी की value minus three root two और सी की वैल्यू वन, ठीक है। ए की वैल्यू थ्री, माइनस बी था तो माइनस को जैसे अभी मैंने वहां दिखाया था, इसको इधर भेजेंगे ऐसे, इधर आ जाएगा, तो बी की value minus three root two और सी की वैल्यू वन। ए बी सी पता चल गया, उठा के यहाँ इक्वेशन में पुट कर दोगे, आपका पॉलिनोमियल तैयार है। थर्ड लास्ट देख लेते हैं, ये है minus b upon a, minus b upon a given है जीरो और सी अपॉन ए जो है वो दिया है रूट फाइव। ये और आसान है, ये सबसे आसान है।
ये इतना पता चल गया, ये दिया था मैंने कहा नीचे कुछ नहीं है मतलब वन, नीचे कुछ नहीं है मतलब वन, तो ये और आसान हो गया। वहां पे हमें कंपेयर करने के लिए पहले इक्वल करना पड़ा था, यहाँ पे अपने आप इक्वल है, दोनों के नीचे वन है, तो ए की वैल्यू आ गई वन, बी की वैल्यू आ गई जीरो, सी की वैल्यू आ गई रूट फाइव। ए बी सी पता चल गया, उठा के यहाँ इन चीज़ों में पुट कर देंगे, ए की जगह बी की जगह सी की जगह आपका क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल तैयार हो गया। इसी के साथ ये वीडियो कंप्लीट हो गई है। नेक्स्ट वीडियो डलेगी उसमें ये चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। डिवीजन के बारे में देखेंगे कैसे डिवीजन करते हैं, छोटी सी चीज़ें हैं वहाँ पे, वो कॉन्सेप्ट क्लियर करके इस चैप्टर को निपटा देंगे। भाई फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दिया करो ताकि सबके पास पहुँचे। दो महीना है अभी, लोग मेहनत कर रहे हैं, पढ़ रहे हैं, तो थोड़ा सा उनका आसानी हो जाए उनके लिए। और जिसने सब्सक्राइब ना करा हो वो सब्सक्राइब कर दिया करो। मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए ओवर एंड आउट।